बहुजन समाज पार्टी वाड़ी शहर ने नगर परिषद वाड़ी के तहत अंबेडकर नगर, गौतम नगर, इंदिरा नगर में सरकारी भूमि पर अतिक्रमण को नियमित करने के संबंध में मुख्यमंत्री और वाड़ी मुख्याधिकारी को एक ज्ञापन सौंपा है।
ग्राम पंचायत पिछले 40 वर्षों से सरकारी भूमि पर अतिक्रमण कर रहे क्षेत्र में गरीबों में रहने वाले नागरिकों के भूखंडों की स्थायी और नियमितीकरण पर जोर दे रही है। मालकी हक के पट्टों को प्राप्त करने का प्रस्ताव बहुमत से पारित किया गया था। नगर परिषद वाड़ी के प्रशासन ने जिला कलेक्टर कार्यालय को एक पत्र भेजा था, जिसमें कहा गया था कि अतिक्रमण भूमि पर भूमि के वितरण में कोई आपत्ति नहीं है। हालांकि इस मुद्दे पर आज तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। 28 जनवरी 2020 को प्रतिनिधिमंडल ने बीएसपी द्वारा पट्टों के वितरण के संबंध में नप को एक ज्ञापन प्रस्तुत किया था। ज्ञापन में मुख्यमंत्री सचिवालय कक्ष, nagpur डिवीजन को भी स्थानीय प्रशासन स्तर से नियमानुसार आवश्यक कार्रवाई करने के लिए निर्देशित किया गया है, लेकिन नप ने इस संबंध में कोई जानकारी नहीं दी है। इसके लिए नगर परिषद वाड़ी के तहत आम्बेडकर नगर, गौतम नगर, इंदिरा नगर के नागरिकों को पट्टे देने की प्रक्रिया शुरू की जानी चाहिए, अन्यथा बसपा आमरण उपोषण पर बैठेगी, ऐसी चेतावनी वाड़ी बहुजन समाज पार्टी ने दी। इस दौरान शिष्टमंडल में पूर्व नगर सेवक नरेंद्र जी मेढे, डॉक्टर मनोज भांगे, बसपा वाड़ी शहर अध्यक्ष गौतम मेश्राम, सुधाकर सनपिपड़े, गौतम तिरपुड़े, सूरज वानखेड़े, सुभाष सुखदेवे, सूरज डांगरे प्रमुखता से उपस्थित थे। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।